तो सबसे बात करों स्मार्टफोन का डिजाइन के बारे में तो बैक साइन में आपको 3D Fog Glass का फिनिसिंग देखने को मिलेगा जिसके वाज़ से आपको Dual Tone फिनिस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा और उसके साथ आपको TPL Camera Setup देखने को मिलेगा और आपको LED Flash भी देखन देखने को मिलेगा डेक साइड में कोई भी fingerprint sensor देखने को नहीं मिलेगा इसके वाज़ से स्मार्टफोन आपको देखने को मिलेगा and यह जो in display fingerprint sensor होगा यह optical in display fingerprint sensor होगा तो यहाँ पर थोड़ा बहुत budget cutting हो जाता है तो आप बात करों स्मार्टफोन टेखने के बारे में फ्रोंट में आपको water dog tag, tiny little notch setup देखने को मिलेगा notch के अंदर आपको camera setup, earpiece and notification light देखने को मिलेगा नीची के जो bezel chain होगा आपको बहुत ही कम देखने को मिलेगा तो यहाँ पर जो phone होगा बहुत ही ज़दा beta होगा तो आप बात करो इस smartphone का pacification के बारे में तो सबसे बिले बात करो इस smartphone के display की तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 6.4 inch full HD plus OLED display panel यहाँ पर जो aspect ratio होगा आपको देखने को मिलेगा 19.5s29 के aspect ratio तो यह जो display होगा बहुत ही ज़दा best आपको देखने को मिलेगा color saturation detailing आपको बहुती बेटर देखने को मिलेगा इस display के अंदर तो आप इस display में movies enjoy कर सकतो गेम खेल सकतो तो overall यह smartphone होगा बहुती ज़दा मस्त होने वाले operating system की बात करो तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा latest standard version जो कि है Android 9.0 and customer आपको देखने को मिलेगा colorways 5.2 on the top तो इस smartphone का जो user experience होगा बहुती ज़दा smooth होगा तो कोई भी आपको lag देखने को नहीं मिलेगा इस smartphone के अंदर आप बात को इस smartphone के प्रोसेसर के बारे में तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा Qualcomm Snapdragon 17 का प्रोसेसर है यह जो प्रोसेसर हैं आप 5G signal को भी support करते है तो यह जो smartphone का 5G के उपर best होगा और उसके सब आपको dual 4G setup भी देखने को मिलेगा और dual hold यह setup देखने को मिलेगा बाट एक confirm नहीं है जब launch होगा 5G के अंदर आएगा की नहीं आएगा RAM variant की बात करो तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा दो RAM variant जो की है 6G RAM और 8G RAM variant 6G RAM के उपर आएगा 64G का internal storage और 8G RAM के उपर आएगा 128G का internal storage और internal storage जो आप expand कर सकतो तो आप बात करो इस smartphone के camera setup के बारे में तो backside में आपको typical camera setup देखने को मिलेगा यहां पर जो primary camera होगा 18 Megapixel का secondary camera आपको देखने को मिलेगा 5 Megapixel का and 2 Megapixel का आपको depth sensing camera देखने को मिलेगा और इस camera के hail से आप किसी भी image को 3D में convert कर सकतो तो यह बहुत भी बड़िया बात है जो कि आपको देखने को मिला था OPPO R17 Pro के अंदर तो वो जो smartphone था ना बहुत भी बेटा smartphone था camera के हिसाब से and battery की बात करूँ तो OPPO R17 Pro के अंदर आपको देखने को मिलेगा 4000 mAh का huge battery and उसके साथ आपको fast charging feature भी देखने को मिलेगा additional feature की बात करूँ तो यहां आपको TIEC port देखने को मिलेगा 3.5 mm audio headphone jack देखने को मिलेगा Wi-Fi, Bluetooth and other sensor की बात करूँ तो यहां पर आपको proximity sensor देखने को मिलेगा accelerometer sensor देखने को मिलेगा gyroscope मिलेगा, light sensor देखने को मिलेगा तो सभी को उस sensor overall आपको इस smartphone देखने को मिलेगा and यह जो smartphone होगा आपको 3 color variant में देखने को मिलेगा जो की है blue, black and red variant and launching date की बात करूँ तो यहां पर इस smartphone होगा आपको February या March के अंदर देखने को मिलेगा and जो price होगा उसका कुछ confirmation नहीं है बढ़ मुझे जो लागता है under 20,000 के अंदर आपको smartphone देखने को मिलेगा तो यही है आज का वीडियो उपको April 11 Pro के बाड़ में कुछ leaks and rumors तो वीडियो पको अच्छी लोगे तो वीडियो को लाइक कर नमाद भूला comment कर नमाद भूला and अब नीज चलेंग पर पहली बाड़ा हो तो जाके subscribe मनद notification बिलको दबाद हो स्क्तार्ची है कर दो कर दो कर साथ